नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको यह तीन कलर का खुबशूरत सा डूर्मेट बनाना बताऊंगी यह हमारे तीन रंग है जिसका मैं यह डूर्मेट बना के तयार करूंगी और इसमें मैं ब्राउन कलर से 20 फंदे डालूगी अब इसमें हमने यह 20 फंदे डाली हैं और इसको अभी ब्राउन से डाले हैं और विजाइन में पहली सलाई से स्टाट करना है तो मैं पहला फंद यह लूँगी न ब्लू कलर तो अभी पहला फंदाम उतार लेंगे इस दागी को ऐसे घुमा के ले लेंगे और यहां से हम लगाएंगे ब्लू कलर इस तरह से इसको हम साथ में इस तरह से बिंडेंगे इस तरह से एक बार उपर एक बार नीचे करके बिंडेंगे तो यह साथ में बिंड जाएगा और यह खुलेगा भी नहीं तो यह हम ब्लू से सारे फंदे इसी तरह से उल्टा उल्टा बिन लेंगे अब यह हम ब्लू से फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे इस तरह से सभी फंदे बिन लेंगे और दो फंदे हम यहाँ पे बिना बिने छोड़ देंगे और यहीं से सलाई पलाट लेंगे और सीधी सलाई में हम सारे फंदे के इस तरह से उल्टा उल्टा बिन लेंगे इन फंदों को मिया लास तक इसी तरह से उल्टा उल्टा बिनना है तो मैं इन सभी फंदों को बिन लेती हूं अब या देकंगे सारे संदें हुलट इल्टे इल्ले तो यह एक संद हमारा ब्राउन का है इसको हम बी अधीं की से अब आ जाएंगे हम सीदी साइड में अब सीदी पाईड में प YOUR फानद में ब्रावं का है कि इस तरह से अब जूके संदें when massetics यूगी तरह से उल्टा उल्टा सभी पाहस सो तरह से भील अब यह समें सारे संदियू को उल्टा ह crawl देंगे के अंस बार हम ने 2 में दो पाहस में बडू के छोड़ेए और यहीं से सलाई के पलट लिए और या सीधि सलाई में हमें सारे फंदों को उल्टा उल्टा ही बिनना है इस तरह से हम यह देखें इस तरह से हम सभी फंदों को यहां तक हम उल्टा उल्टा बिन लेते हैं अब यह देखें सारे फंदों को यहां तक हम उल्टा उल्टा बिन लेते हैं अब यह देखें सारे फंदों हमने और दो फंदे हम फिर से छोड़ दिंगे बीना बिने, तो हमारे यहां पर दो दो करके तीन सेप चोड़ गए हैं और यही हिसे सलाई पलट नहीं पूरी, यहां पूरी यहां पूलटी कि साइड में आ गए फिर उसी तरह से पहला फंदा उतारा, भागांगे किया और वाकी फंदों को फिर से तरह से बीनेंगे हर बार हम दो दो फंदे नीचे की तरफ छोड़ते हुए ऊपर की तरफ आ रहे हैं तो इसी तरह से हम बीनेंगे पूरे अब यह दिखे हम नीच से फंदे बिन लिए अब दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे और यहीं से सलाई पलट लेंगे अब फिर से आ जाएंगे सीधी साइड में सभी फंदों को उल्टा उल्टा बिनना है अब फिर से आ गए हम उल्टी साइड में सीधी सलाई हमें पूरी उल्टी-उल्टी उसी तरह दना है, उल्टी साइड में फिर पाइला फंदा उतारा, धागांगे किया, और इसको भिन रहा, और इसको हम ऐसे साथ में इस तरह से उपर फसाते हुए लेते चलेंगे, नहीं तो ये नीचे रह जाएगा, तो फिर ज्यादा दिक कर देंगे, और दो-दो करके पूरे फंदे छोड़ दिये, अभी चार फंदे बचे हैं, फिर हम पहला फंदा उतारेंगे, धागांगे, और दो फंदे बिनेंगे, और ये दो छोड़ देंगे, और यहीं से सलाई पलटके आ जाएंगे, तो इसी तरह से हमने ये दो-दो करके पूरे फंद प्भांदों को हम फिर से पूरह उल्टा उल्टा, बिन लेंगे इस तरह से विलकुल यहाँ लास तक अब ये देखे, हम्हें पूरे फंदे बलु बाले बिन ले, अब दो फंदे ब्राउन के इनको भी हम इस तरह से उल्टा बिंग लेंगे और यहीं से सलाई पलट लेंगे अब यह देखे हम सीधी साइड में इस फंदे को उतार लेंगे और इसको टाइट करके सारे फंदे अब हम उल्टा उल्टा बिंगे तो यह सीधी सलाई हम पूरी इसी तरह से निकाल लेंगे उ तो अब हमने जैसे शुरू में यह फंदे डाले थे सेम यहां पर आ गए जैसे शुरू में हमने यह फंदे डाले तो यहां से हमारी दूसरी कली स्टार्ट होगी दूसरी कली स्टार्ट करने के लिए पहला फंदा उतारेंगे धागा आंगे यहां पर हम लगाएंगे अपना ये लो गला है तो इस धाग्य को ऐसे करेंगे में इस तरह से और इसको हम इसके साथ में ऐसे वार भी लेंगे और हैम इसको हम इसको हम इसके साथ में अंसे और वाग करने से अंधर ये चुंहीट надо यह द्यान रखना इसको नीचे की दबा के ही छोड़ना है उपर की तरफ छोड़ोगे तो यहां आ जाएगा और सीधी सलाई पूरी इसी तरह से हम उल्टा-उल्टा बिन लेंगे यह देखें हम सीधी फंदे फुर Debdy लिए और दो फंदे हम बिन चोड़ देंगे तो दो फंदे हमारी यह ब्राउन के चोड़ गये और सीधी सलाई हम पूरी इसी तरह से उल्टा-उल्टा करके पूरा बिल लेंगे यह दिखिए और यहां लास तक यह हमारा एक फंदा ब्राउन का है इसको भी एलो से बिल लेंगे अब यह दखे वने सीधी सल्कावाय पूरी उल्टी उल्टी बेन लिए अब यहाँ से हमारी यह दूसरी कले स्टाट होगी यह दूसरे कलर से अब यहाँ से सेम उसी तरह से हम रिपीट करेंगे जैसे यहाँ पर बराया था अब यह देखें फिर पफंदा उता लेगे थागा आँगे इस तरह से और अब यह दो कलर को हम एक साथ साथ ऐसे उपर की तरह फसाते हुए चलेंगे इस तरह से उससाभी फंडों को फिर से उल्टा उल्टा भी नेंगे और नीचे दो फंडे हम फिर से चुड़ देंगे इस बार ब्राउन के छूटे थे इस बार यह लो के इसी तरह से रिपीट करेंगे तो यह हमारा बहुत जल्दी हो बहुत सुन्दर डॉर्मेट बन के तयार होगा और मैं आपको बना के दिखाते हूँ अब यह देखे मैंने जैसे बताया था सेम इसी तरह से रिपीट किया है तो यह देखे हमारा कितना सुन्दर डॉर्मेट बन के तयार हुआ है और यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांक, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, चोद करी का बहुत सुन्दर सा डॉर्मेट बन के तयार हुआ है देखे कितना अच्छा लग रहा है मारा यह दोर्मेट अब यह देखे मारी लाश्ट वारी लाइन है तो हम इसको किस तरह से बनाएंगे उसके लिए मैंने अब मैंने दो-दो करके पूरे फंदे यहां तक рाइंगे नहीं तो यह पूरी लाइन हम यहां तक बिल y यलो कलर से यह देखे दो फंदे को एक साथ यह सीधी साइड में ही घटाएंगे यह देखे दो को एक साथ इसको इसमें फिरोएंगे फिर से बिन लेंगे यह देखे फिर इसको इसमें फिरोएंगे फिर से बिन लेंगे तो इसको हम ना बहुत टाइट घटाएंगे ना बहु अब ये मित के सारे फंदों को 2 का, 1, 2 का, 1 के करके घंठा लिया तो ये देखें, इस तरह से हमारी यहां पे लास्ट में यह कल्य आ जाएगी इस से हम यहां पे सिलाईमारों देंगी आपको मेरे डोलमेट कैसे लगा ? कमिंटर की जरूर बताइए नमस्कार दोस्तो